नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubah.org www.naysubah.org नई सुभा के इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम के आडियो लेर्णिंग टुटोरियल्स के साथ मैं हूँ ऐसनिक बाल आज हम बनाना सीखेंगे बीफ बिर्यानी इसके लिए जो अज़्जा हमें दरकार हैं वो ये हैं गोश्ट तीन पाव सेला चावल तीन पाव ओईल दो कप प्याज तीन अदद स्लाइस कटे हुए टिमाटर आदा किलो ग्राइंड किये हुए लसन अदरक का पेस्ट वन टेबल स्पून दही एक पाव धनिया पोदीना एक एक बंच बारीक कटा हुआ हरी मिर्चे 10 अदद ग्राइंड की हुई शान बिर्यानी का डबा 1 अदद तर्कीब एक पतीले में गोश्ट को साफ करके बॉयल कर लें फिर दूसरी तरफ एक पतीले में ओयल गरम करके प्यास को गोल्डन फ्राय कर लें फिर लसन अद्रक का पेस्ट डाल कर एक मिनिट के लिए पकाएं फिर इसमें हरी मिर्चों का पेस्ट डाल कर गोश्ट शामिल करें और उसमें टिमाटर का पेस्ट और दही शामिल करके अच्छे से पकाएं फिर इसमें मसाले का डबा डाल कर मसाला भून लें और आखिर में तब तक पकाएं जब तक तरी उपर ना आ जाए चावल को कम से कम दो घंटे तक भिगो कर रखें फिर एक पतीले में चावल डालें और उसमें इतना पानी डालें कि एक इंच तक पानी उपर रहे अब उसमें एक टेबल स्पून नमक डालकर चावलों को बॉयल कर लें आखिर में चावल और सालन की ते लगाकर ते के दरमियां धनिया और पोदीना शामिल करते जाएं और ते मुकमल होने पर बिरियानी को दम पर रख दें आपकी मज़ेदार बीफ बिरियानी तयार है इंजुआए कीजिए ये थी आज की रेसिपी मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज झाल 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 झाल